काम समान वेतन। पेपर में भी ऐड आ रही है, खूब सारे अखबारों में निकला है। तो क्या उस पर क्या चल रहा है? क्योंकि लोग जो है वो सफाई कर्मचारी जो है और जो और भी जो प्राइवेट सेक्टर में भी जो काम करते हैं वो भी आस लगाए बैठे हैं कि दस लाख जो कर्मचारियों को जो फ़ायदा होने जा रहा है, क्या ये सही है या वैसी हवा हवाई बातें हैं?
नहीं, अभी एक सुप्रीम कोर्ट ने भी जजमेंट दिया है कि समान काम समान वेतन और कई कई राज्य की कोर्टों ने भी जजमेंट दे दिया है कि ये ये लागू होना चाहिए। तो ये बात बनी है और हमारा आयोग भी ये सुझाव दे चुके हैं कि भाई ये कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम से पूरे सफाई कर्मचारी का एक्सप्लोइटेशन होता है और एक एक कॉन्ट्रैक्टर पैसा कमाता है और सारे सफाई कर्मचारी का शोषण करके तो उनको मिनिमम वेजेस नहीं मिलता है, उनको P A P P F नहीं काटा जाता है, इंश्योरेंस नहीं किया जाता है, मेडिकल चेकअप नहीं करते हैं, उनको जो सुविधा जो लेबर एक्ट के उनका पूरी उनका वायोलेशन हो रहा है।
हम्म। हम्म।
तो हमने ये कहा है अगर उनका मॉनिटरिंग करिए, अगर वो नहीं करते हैं सही तरह सफाई कर्मचारी का शोषण करते हैं तो उनका कॉन्ट्रैक्ट बंद करिए, या तो आप डेली वेजेस पर लगाइए, या तो आप परमानेंट करिए, या तो कोई फिक्स वेतन पर उसको लगाइए ताकि उनका घर चल सके, उनके बच्चे पढ़ सकें।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये बातें भी हम बार बार हर एक स्टेट में करते जा रहे हैं। मैं मैं जहाँ तक मानता हूँ कि आने वाले दिनों में ये बात ज़रूर ये बात सुनी जाएगी और आने वाले दिनों में जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट जो जजमेंट दे रही है उनके भी अमलवारी होगी।
जी। जी देखिए, अमलमारी की बात तो ये है, सुप्रीम कोर्ट कहता है कि जो रोज़मर्रा का काम है, सफाई का काम कॉन्ट्रैक्ट का नहीं है, ये रोज़मर्रा का डेली का काम होता है, तो उसको जो है परमानेंट करना चाहिए और लेकिन इस पर जो है अमल नहीं कर पा रहे।
देखिए, आप की बात सही है कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम जो आई वो बारह पंद्रह साल पहले आई, तो कुछ ही उसी सरकारों ने ये जो रिक्रूटमेंट जो भर्ती थी जो फोर्थ क्लास की बंद कर दी।
हम्म।
उस बंद करने की वजह से ये कॉन्ट्रैक्ट सिस्टम का जन्म हुआ, क्योंकि लोगों तो चाहिए, सफाई के लिए भी चाहिए, प्यून भी चाहिए और भी, तो ये बंद करने की वजह से ये कॉन्ट्रैक्ट का सिस्टम चल पड़ा है।
हम्म।
आज वो सिस्टम बन चुका है। तो आज सरकार सोच रही है कि कैसे उसको निकाला जाए।
हम्म।
तो मैं मेरा विश्वास है कि आने वाले दिनों में भी ये बातों का भी समाधान होगा और सफाई कर्मचारी के भले के लिए हमारी सरकार सोच रही है।
हम्म। जी सर, जो खाली जो पद रह गए हैं और उनको भरा भी नहीं जाता, तो उस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, हमने काफ़ी हमने दो साल से ये सुने को आया है कि महानगर निगम या तो पूरे जो उनका सैंक्शन पोस्ट होती है वो भरते नहीं है।
हम्म।
तो हमने वो वो बात भी हमने उसी से ही पूछी क्या खाली है। तो हमने तुरंत ही उस पर कड़ी कार्रवाई की और हमने बोला है कि जिस एमसीडी में ये जगह जगह खाली है जो रिक्त स्थानों को पूर्ति करे और हमने कड़े निर्देश दे दिए हैं कि एक साल के अंदर अंदर जो भी जगह है वो सब भरी जाए और साथ में जो लोग मर जाते हैं, जो करुणा मूलक जो नियुक्तियाँ होती है, काफ़ी समय से रुकी हुई है।
हम्म। हम्म।
तो हमने ये भी कहा है कि जो लोग मर गए हैं, उनके परिवार आज भी परेशान हो रहे हैं और अगर ये कहाँ तक जल्दी करो और उनके परेशान, उनके परिवार को बहुत ही परेशानी उठानी पड़ती है तो उस बारे में भी हमने कहा है कि वो भी कार्रवाई तुरंत ही करें और उनको नौकरी दी जाए। साथ में आखिर में मैं इस सफ़ाई कर्मचारी के जीवन पर हम, मैं भी इसी समाज से हूँ तो मुझे भी जिस तरह से सफ़ाई कर्मचारियों का अवमान होता है, अपमान होता है या उसे उस दृष्टि से देखा जाता है तो उसकी चोट सबसे पहले मुझे पहुँचती है, क्योंकि हम तो अच्छा काम कर रहे हैं, हम तो देश की सफ़ाई में लगे हुए हैं।
हम्म। जी। हम्म।
मैं एक बार पूरे गौरव के साथ कह सकता हूँ कि इस भारत देश में दो सेवा मुख्य भूमिका में है। एक तो जो सरहद पर बैठा सैनिक जो आज भी खड़ा है, गर्मी सर्दी भूख तरस सारे परिवार को छोड़कर वो देश की सीमा, देश की सुरक्षा करता है, तभी पूरा देश सुरक्षित है।
हम्म।
तो कभी-कभी वो मर जाते हैं तो उनको शहीद का दर्जा मिलता है, सम्मान मिलता है और मिलना चाहिए, क्योंकि वो लोग काम ऐसा करते हैं, तो वो देश से सुरक्षित है।
हम्म।
मेरे सफाई कर्मचारी पूरे देश के नागरिकों की स्वास्थ्य सुरक्षा करता है, तो उसे भी उसी तरह का सम्मान मिलना चाहिए, क्योंकि वो गंदगी उठाने वाले, गंदगी फैलाने वाले हम हैं और लोग हैं।
हम्म।
वो तो गंदगी उठाता है, फिर भी देखने का नज़रिया आज तक रहा वही कि ये लोग गंद गंदगी उठाने के उठाते हैं तो उनको दूर रखा गया, उनको छुने की छुआ भी नहीं जाता, उनको पास बिठाया नहीं जाता था।
हम्म। हम्म।
तो ये बात भी काफ़ी सालों से हमारे समाज को झेलनी पड़ी है। लेकिन मैं माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी को बहुत बहुत उनका आभार भी प्रकट करता हूँ कि पहला प्रधानमंत्री जी है जिन्होंने कुंभ के मेले में कुंभ के मेले में जाकर सफाई कर्मचारी के पैर धोए। ये बहुत बड़ी बात है। इंसान को कितना भी
नहीं, बड़ी बड़ी बात तो है, ये सब मानते हैं कि भी आ पहली बार पीएम ने कोई ऐसा काम किया है कि सफाई कर्मचारियों के पाँव धोए हैं। लेकिन सर पाँव धोने से खाली कुछ नहीं होता। अगर इनको सम्मान मिले, सम्मान क्या, आर्थिक स्थिति इनको, स्थिति से इनको मजबूत किया जाए, इनकी सैलरी टाइम से आए, इनको बकाया एरियर मिले और इनको कैशलेस सुविधा। अभी आपके सामने देखिए मुकेश जी बैठे हैं जो सादरा साउथ से हैं और वो किडनी पेशेंट है, आपके सामने बैठे हैं। अभी आपने फ़ोन भी किया मगर अभी बात नहीं हो पाई है।
तो मुझे इतना पता है कि झाला साहब के दरबार से जो है मुकेश जी खाली नहीं जाएंगे और जो इनकी जो फाइलें हैं जो रोकी जाती है डीसी द्वारा और अधिकारियों द्वारा, वो जो झाला साहब जी के आशीर्वाद से अब नहीं रुकेगी। वो आस लेकर आए हैं तो झाला साहब जी
ज़रूर ज़रूर, हमारा तो काम ही वही है।
जी।
आयोग उनके लिए बैठा है जो सफाई कर्मचारी जूझ रहे हैं समस्याओं से, जो भी, लेकिन हमारा भी एक द, एक हमारा भी लिमिटेशन कि हम कानून के दायरे में काम करते हैं।
जी। हम्म।
कानून के ऊपर तो हम भी नहीं है, कोई देश में कोई नहीं है। तो जितना हक बनता है कानून में जितना आता है वो अमल करवा के समाज को फ़ायदा।
जी। अच्छा, कैशलेस पर क्या चल रहा है? कैश कैशलेस कार्ड पर
हाँ, वो भी वो भी हमने दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी को बोल दिया कि उसका भी तुरंत ही तुरंत ही उनका अमल करें और सारे सफाई कर्मचारी को ये कैशलेस कार्ड दें। और मंत्री जी ने एक अच्छा संदेश दिया है तो उनकी सराहना होनी चाहिए।
जी। हम्म।
ये मैं मानता हूँ कि पहली बार इतना बड़ा मैसेज पूरे देश को दिया है कि ये समाज जो गंदा काम करते हैं वो बड़ा काम करते हैं, तो उनको भी सम्मान मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
ये बात को भी हमें नज़रअंदाज नहीं करनी चाहिए।
नहीं, बिल्कुल जी, बिल्कुल। देखिए, इनका एकदम सही कहना है। जो भारत के प्रधानमंत्री होकर इस समाज का जो सम्मान कर सकते हैं, सफाई कामगार समाज का सम्मान कर सकते हैं, पाँव धो सकते हैं, वहीं दूसरी ओर सड़क पर मिलकर चार आदमी, चार मुस्टंडे या जो भी है, वो सफाई कर्मचारियों को पकड़कर पीट रहे हैं और उनकी जो है दुर्दशा बड़ी कठिन होती जा रही है। उनको सीखना चाहिए अपने मोदी साहब से कि वो जब इतना सम्मान कर रहे हैं तो थोड़ा सा आप भी कर लीजिए। तो चलिए, मैं सुनील अंजाना, Jaagosamaj channel, आपका अपना चैनल, इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद। समाज चैनल के लिए कुछ कहना चाहेंगे?
Jaagosamaj channel बहुत ही अच्छी तरह से पूरे देश में और ख़ास करके वाल्मीकि समाज के हर समाचार को बहुत ही अच्छी तरह से दर्शाता है और लोगों तक पहुंचाते हैं। तो मैं दिल की गहराइयों से इस चैनल चलाने वाले सुनील अंजाना जी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और इसी तरह समाज की हर छोटी बड़ी समस्याओं को अपनी चैनल में बताएं ताकि सब उस पर अवगत हो।
जी, धन्यवाद सर।
धन्यवाद।